नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपने YouTube channel top trending GK में। दोस्तों आज जो 10 जनवरी को Railway NTPC का एग्जाम हुआ, तो इस वीडियो में देखने वाले हैं सेकंड प्लस प्रथम पारी में पूछे गए लगभग सारे जीके के सवाल मिल चुके हैं। तो सबसे पहले देखने वाले हैं 10 जनवरी के सेकंड सेट में 40 में से 36 एग्जैक्ट हो वो सवाल, और इससे रिलेटेड एक्स्ट्रा फैक्ट भी जानेंगे, आने वाले सेट में काफ़ी हेल्पफुल रहने वाला है। और उसके बाद देखेंगे अपन 10 जनवरी के प्रथम पारी में पूरे के पूरे 40 जीके के क्वेश्चंस। तो वीडियो के एंड तक जरूर बने रहना और इसकी pdf फाइल आपको जल्दी टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। जिन भी कैंडिडेट ने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक अवेलेबल है, क्लिक करके ज्वाइन कर लेना। तो देख लेते हैं सबसे पहले 10 जनवरी के सेकंड शिफ्ट में पूछे गए सवाल, उसके बाद देखेंगे प्रथम पारी में पूछे गए सवाल। वीडियो कंटिन्यू करें उससे पहले मैं बता दूं, जिन भी कैंडिडेट का अभी एनटीपीसी का एग्जाम नहीं हुआ है तो आप ज़्यादा से ज़्यादा मॉक टेस्ट अटैम्प्ट कीजिए, यहाँ से आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और साथ ही साथ कम समय में आप ज़्यादा सवाल अटैम्प्ट कर पाओगे जितना आप ज़्यादा मॉक टेस्ट अटैम्प्ट करेंगे। तो नौ वर्ष पर यहाँ पर टेस्ट बुक आपके लिए लेके आया है एक धमाका, और इसमें आपको दो सौ निन्यानवे रुपये में मिल रहा है। सौ प्लस एग्जाम्स के बारह हज़ार मॉक टेस्ट हैं, इसमें ग्रुप डी के एक सौ सत्तर टेस्ट हैं, एनटीपीसी के एक सौ बासठ टेस्ट हैं। साथ ही साथ जो भी अभी आपके एग्जाम चल रहे हैं एनटीपीसी और ग्रुप डी के, उनके मॉक टेस्ट भी वहाँ पर अवेलेबल करा दिए गए हैं। और इसमें यदि आप टीटीजी के कूपन कोड अप्लाई करेंगे तो आपको एक्स्ट्रा तीस रुपये का डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप क्लिक करके एनरोल कर सकते हो। तो चलिए कंटिन्यू कर लेते हैं। आपके सामने जो पहले आ जाता है सेकेंड शिफ्ट के सवाल। तो इन सभी कैंडिडेट का बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने रियल और ऑथेंटिक सवाल वो टेलीग्राम पर सेंड किए हैं। आप भी अपने शिफ्ट में पूछे गए सवाल सेंड कर सकते हो, इसके लिए आपको टेलीग्राम से जुड़ना होगा। देखिएगा सेकंड शिफ्ट का पहला सवाल, इनमें से कौन सा उत्तर प्रदेश में स्थित नहीं है? ये चार ऑप्शन दिए गए थे, इसमें से करेक्ट हो जाएगा आपके सफदरजंग का मकबरा है, ये उत्तर प्रदेश में नहीं है, सफदरजंग का मकबरा है, दिल्ली में स्थित है। और बाकी यहाँ पर सारनाथ का स्तूप हो गया, बड़ा इमामबाड़ा है, बड़ा इमामबाड़ा लखनऊ का एक ऐतिहासिक धरोहर है, बहुत बार एग्जाम में सवाल आता है इसका निर्माण किसने कराया है, तो अवध के नवाब आसफ उद दौरानी ने सत्रह सौ चौरासी में इसका निर्माण कराया था। ताजमहल भी यूपी में है, तो ये आपके अलग हो जाएगा जो दिल्ली में है। जापान की मिनामाता आपदा किस प्रदूषण के कारण हुई थी? मिनामाता जापान की एक सिटी है, वहाँ पर जो आपदा हुई उसके बाद ये मिनामाता रोग नाम पड़ गया, तो ये पारद विषाक्तता हो जाएगी, पारा की जो प्रदूषण के कारण हुई है, मिनामाता रोग है ये पारे के प्रदूषण से होता है, एच जी पारा करेक्ट हो जाएगा। राहुल गांधी 2019 में कौन सी लोकसभा क्षेत्र से चुनाव लड़े थे? तो 2019 में राहुल गांधी है दो जगहों से चुनाव लड़े थे, अमेठी से ये हार गए थे और वायनाड से जीते थे। तो वायनाड जो केरला में है, अमेठी यूपी में। और अमेठी में क्या हुआ कि भाजपा की स्मृति ईरानी है जो उनके सामने थी, उन्होंने पचपन हज़ार एक सौ बीस वोटों के अंतर से राहुल गांधी जी को हरा दिया था और बाकी वायनाड से जीत गए थे 2019 के इलेक्शन। नरेंद्र मोदी की बात करूँ तो 2019 में ये वाराणसी से चुनाव लड़े थे लोकसभा के। अगला सवाल देखिए क्वेश्चन नंबर चार है, 1960 में सिंधु जल समझौता कहाँ पर हुआ? सिंधु जल संधि 1960 में कराची में हुई थी, पाकिस्तान में। और इस संधि पर कराची में कब ये संधि हुई थी? 19 सितंबर उन्नीस साठ को हुई थी। किन के मध्य हुई थी? तो भारत के प्रधानमंत्री उस समय जवाहरलाल नेहरू और पाकिस्तान के राष्ट्रपति अयूब खान के मध्य सिंधु जल समझौता हुआ था और इसमें मध्यस्थता कराई थी विश्व बैंक ने। उस समय उसका नाम था विश्व बैंक का पुनर्निर्माण और विकास हेतु अंतर्राष्ट्रीय बैंक। और ये जल समझौते में क्या रिजल्ट रहा कि जो पूर्व की नदियां हैं जिसमें ब्यास, रावी और सतलुज आती हैं, उसका कंट्रोल भारत के पास में, और पश्चिमी नदियां जो सिंधु, चिनाब और झेलम है उसका कंट्रोल पाकिस्तान को दिया गया था। अगला सवाल देखिए, पेनिसिलिन का आविष्कार किसने किया था? बहुत बार एग्जाम में रिपीट होता है, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग करेक्ट हो जाएगा। पेनिसिलिन का आविष्कार है ये 1928 में कौन से हॉस्पिटल में हुआ है? तो ये मैरीज हॉस्पिटल में लंदन में है, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने इसका डिस्कवरी की थी। 2018 के अनुसार विश्व का सबसे प्रदूषित शहर कौन सा है? तो एयर विजुअल रिपोर्ट 2018 के अनुसार विश्व का सबसे प्रदूषित सिटी है वो भारत के गुरुग्राम हो जाएगा, जो भारत में है। सेकेंड है गाजियाबाद। कौन सी प्राचीन प्रथा में व्यक्ति को उनके वजन के बराबर दान दिया जाता था? तो ये प्रथा है, उसका नाम है तुलाभार प्रथा के तहत व्यक्ति को उनके वजन के बराबर है वो ज्वेलरी वगैरह दान दिया जाता था। राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड को अन्य किस नाम से जाना जाता था? तो जो ये राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड है इसको अन्य है वो वाइजाग स्टील के नाम से जाना जाता है। हेडक्वार्टर कहाँ पर है? विशाखापट्टनम में। अक्टूबर 2020 तक भारत के उपराष्ट्रपति, मतलब वर्तमान में भारत के उपराष्ट्रपति आपको पूछा है एम वेंकैया नायडू हो जाएंगे। एग्जाम में आने वाले शिफ्ट के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है ये कौन से उपराष्ट्रपति हैं, तो ये है तेरहवें नंबर के उपराष्ट्रपति हैं। वर्तमान में जो राष्ट्रपति है रामनाथ कोविंद, ये कौन से नंबर के हैं? ये है चौदहवें नंबर के। अगला सवाल देखिएगा, सवाल नंबर दस, कौन सी नदी अफ्रीका से नहीं बहती है? तो अफ्रीका में नहीं बहने वाली नदियों में ये चार ऑप्शन दिए गए थे आपके, नील नदी, अमेजन नदी, ऑरेंज नदी और नाइजर नदी। तो इसमें नाइजर हो गई और नील हो गई, ऑरेंज हो जाएगी, अफ्रीका से बहती हैं। बाकी जो अमेजन रिवर है ये साउथ अमेरिका से बहती है, न कि अफ्रीका में। अगला सवाल यहाँ पर कोबोल की फुल फॉर्म आपको पूछी है, फिर रिपीट हुआ सवाल, इससे पहले भी आ चुका है एनटीपीसी में, तो कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज हो जाएगी। अन्य इंपॉर्टेंट लैंग्वेज है, इससे पहले एग्जाम में फोरट्रेन का आ चुका है, तो ये फॉर्मूला ट्रांसलेशन है। बेसिक का beginners all purpose symbolic instruction code हो जाएगा। एल्गो की फुल फॉर्म है एल्गोरिथमिक लैंग्वेज है। H T M L hyper text markup language, X M L ये एक्सटेंसिबल मार्कअप लैंग्वेज हो जाएगी। अगला सवाल देखिए, भारतीय पुरुष हॉकी टीम के कप्तान कौन है? तो इंडिया जो men's national field hockey team के कैप्टन है वो मनप्रीत सिंह हैं और women's national field hockey team की कप्तान है Rani Rampal. Father of the Indian nuclear programme है, तो इंडियन न्यूक्लियर प्रोग्राम के जो जनक है वो डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा करेक्ट हो जाएगा। भारत उपग्रह रोधी मिसाइल क्षमताओं वाला कौन सा देश है बन गया है? इसमें सवाल ये पूछा गया था जो भारत है वो चौथा देश बना है, वो किन के साथ बना, मतलब इससे पहले और कौन से तीन देश थे? तो रशिया, चाइना और यूनाइटेड स्टेट के साथ भारत यहाँ पर चौथा देश बन गया है।
जो एंटी मिसाइल वाला, उपग्रह रोधी मिसाइल क्षमता वाला, तो ये भारत चौथा देश बना है। और जो ऑपरेशन चला था इसके तहत वो उसका नाम है मिशन शक्ति, जो 27 मार्च 2019 को ये अंजाम दिया है रिकॉर्ड। अगला सवाल, कौन सा गरम दल का नेता नहीं है? फिर रिपीट हुआ है, इसमें ऐसे स्वदेशी आंदोलन करके रिलेट किया गया था, गरम दल से संबंधित नहीं है। तो गरम दल के नेता लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक और विपिन चंद्र पाल, साथ ही साथ अरविंद घोष है प्रमुख रूप से। और गरम दल के नेताओं ने स्वदेशी आंदोलन को आंदोलन को पूरे देश में लागू करना चाहते थे और नरमपंथी लोग हैं वो बंगाल तक उसको सीमित रखना चाहते थे। मानुष ओके, सवाल नंबर 16, मानुषी छिल्लर 2017 मिस वर्ल्ड विजेता रही हैं, वो कहाँ पर हुआ था? तो यहाँ पर पूछा है कि मिस वर्ल्ड 2017 है ये कहाँ पर हुआ था, जहाँ पर विजेता रही है वो मानुषी छिल्लर रही है। तो ये हुआ था दोस्तों चाइना में। और मानुषी छिल्लर कहाँ से? हरियाणा से हैं। और मिस वर्ल्ड पेजेंट का जो ये सड़सठवां संस्करण है 18 नवंबर 2017 को चीन के सान्या में आयोजित किया गया था। नेक्स्ट दोस्तों, जो नेक्स्ट तो अभी 2021 में होगा, कोविड के कारण ये कैंसिल कर दिया गया है 2020 में। और मिस वर्ल्ड जो 2019 में हुआ है वो कहाँ पर हुआ है? तो ये लंदन में हुआ है, यूके लंदन में। विजेता रही है टोनी एन सिंह, ये जमैका से हैं। अगला सवाल लिखे गए यहाँ पर, श्री हरिकोटा किस राज्य में है? तो श्री हरिकोटा सवाल में ये पूछा गया था कि सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्री हरिकोटा है ये किस राज्य में है? तो ये आंध्र प्रदेश का हो जाएगा, श्री हरिकोटा है या फिर सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र है वो आंध्र प्रदेश राज्य के नेल्लोर जिले में है। आईपीएल 2020 कौन सा एडिशन है? और काफ़ी ये बहुत सभी कैंडिडेट को पता ही होगा, बहुत बार मैं बता चुका हूँ। आईपीएल 2020 है ये तेरहवां संस्करण है। और टाइटल स्पॉन्सर कौन है आईपीएल 2020 का? तो ड्रीम इलेवन इसका पूरा नाम हो जाएगा। चैंपियन रही है मुंबई इंडियंस, सबसे ज़्यादा पाँच बार टाइटल अपने नाम कर चुके हैं। रनर अप उप विजेता टीम रही है दिल्ली कैपिटल्स। बिहार और नेपाल के कुछ क्षेत्रों की प्रमुख चित्रकला पेंटिंग कौन सी है? तो मधुबनी चित्रकला या फिर इसे मिथिला पेंटिंग बोला जाता है। अन्य इंपॉर्टेंट जो पेंटिंग्स हैं चित्रकला जैसे कि पटचित्र एनटीपीसी में आ चुका उड़ीसा की है, पिथौरा गुजरात की है, कलमकारी आंध्र प्रदेश की है, वर्ली आ जाया था आपके प्रथम शिफ्ट में महाराष्ट्र की है, थाका चित्रकला बहुत बार पूछा जाता है किस धर्म से है, तो बौद्ध धर्म से है, नेपाल और तिब्बत से स्पेशली। प्रधानमंत्री जनधन योजना किसने लॉन्च की थी? सभी को आंसर पता होगा, नरेंद्र मोदी जी ने लॉन्च की थी। कब की थी? घोषणा वैसे 15 अगस्त 2014 को हुई थी और शुभारंभ 28 अगस्त 2014 को किया गया था। योजना का नारा था मेरा खाता भाग्य विधाता। मिनिस्ट्री हो जाएगी वित्त मंत्रालय है और Guinness book of world record में नाम भी इसका दर्ज हुआ था। फादर ऑफ मॉडर्न इकोनॉमिक्स हैं, आधुनिक जो इकोनॉमिक्स अर्थशास्त्र हैं इनके जनक कौन है? तो एडम स्मिथ हो जाएगा करेक्ट आंसर। भारत एवं श्रीलंका के मध्य कौन सी जल संधि है? तो पाक स्टेट है, ये पाक जल संधि है जो कि भारत के तमिलनाडु राज्य और श्रीलंका के उत्तरी प्रांत का जाफना जिला है, इनके मध्य ये जल संधि है पाक जल संधि। और ये किन को अलग करती है? पाक खाड़ी को मन्नार की खाड़ी से कनेक्ट करती हैं। 1931 में हुए गांधी इरविन समझौता में क्या मुख्य बिंदु थे? तो स्टेटमेंट पर आधारित सवाल था, पूछा होगा कौन सा नहीं है इसमें से। तो ये जो गांधी इरविन समझौता कब हुआ है? 5 मार्च 1931 को हुआ है। इससे पहले एनटीपीसी में आ चुका है। कितना सूत्रीय समझौता था? 11 सूत्रीय समझौता था ये।
प्रमुख रूप से यहाँ पर जो मांगे हैं इस समझौते की प्रमुख पॉइंट है जो गांधी इरविन समझौता है। एक तो यह है कि हिंसा के आरोपियों को छोड़कर बाकी सभी राजनीतिक बंदियों को रिहा कर दिया जाएगा। इसके तहत भारतीयों को समुद्र के समुद्र के किनारे नमक बनाने का अधिकार दिया जाएगा। आंदोलन के दौरान त्याग पत्र देने वालों को उनके पदों पर पुनः बहाल किया जाएगा। आंदोलन के दौरान जब्त संपत्ति है वो वापस की जाएगी। भारतीय अब शराब तथा विदेशी कपड़ों की दुकानों के सामने धरना देने के लिए स्वतंत्र थे। तो ये प्रमुख इसके कुछ पॉइंट हो जाते हैं। बाकी गांधी जी के लिए यहाँ पर उन्होंने प्रावधान की, कांग्रेस की ओर से गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन है वो स्थगित करके द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लेना स्वीकार किया था इसके तहत, समझौते के तहत। और कांग्रेस है वो ब्रिटिश सामान का बहिष्कार नहीं करेंगे, ये भी इन्होंने स्वीकार किया। गांधी जी पुलिस की ज्यादतियों की जाँच की मांग छोड़ देंगे, ये प्रमुख पॉइंट हो जाते हैं। प्रथम भारतीय स्वतंत्रता संग्राम किसे कहा जाता है? तो ये अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को प्रथम भारतीय स्वतंत्रता संग्राम कहा जाता है। और इस क्रांति की शुरुआत हुई थी 10 मई अठारह सौ सत्तावन को मेरठ से हुई थी, इसलिए क्रांति दिवस है वो 10 मई को मनाया जाता है। कौन सा नेशनल पार्क भारत में नहीं है? ये चार ऑप्शन दिए गए थे। तो दाचीग्राम है, आपको पता है, जम्मू कश्मीर भारत में हो जाएगा। आंशी नेशनल पार्क है, ये भी भारत में है, स्पेशली ये कर्नाटक में है, कन्नड़ उत्तरी उत्तरी कन्नड़ जिला कर्नाटक में है आंशी नेशनल पार्क। बात करूं मैं बाल्फाक्रम नेशनल पार्क की, तो ये मेघालय में है। और इसमें एक सुंदर करके था, सुंदर सुंदर करके, तो इस प्रकार पार्क नहीं है भारत में। बाकी सुंदरबन की बात करें तो ये तो भारत में आ जाएगा आपके पश्चिम बंगाल में, कोलकाता में। अगला सवाल देखिए, इंग्लिश चैनल तैरकर पार करने वाली विश्व की प्रथम महिला किस देश से है? पूछ लिया किस देश से है, तो विश्व में इंग्लिश चैनल को पार करने वाली महिला का नाम है दोस्तों गेर्ट्रड एडरले हैं। ये है यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका से। और बहुत बार एग्जाम में सवाल पूछा जाता है, प्रथम भारतीय महिला जो कि इंग्लिश चैनल को तैरकर पार किया था वो आरती शाह हो जाएगी भारतीय के केस में। बाकी विश्व में पूछ लें तो प्रथम थी दोस्तों गेर्ट्रेड एडरले जो कि यूएसए से हैं। आज पूछा था कौन से देश से हैं, अमेरिका करेक्ट हो जाएगा। और ये दोस्तों आरती शाह है जो कि भारतीय महिला, इन्होंने इंग्लिश चैनल तैरकर पार किया था। अब देखिए इंग्लिश चैनल आपको पता होना चाहिए किन के मध्य हैं, तो ये सेपरेट करता है इंग्लैंड और फ्रांस को। और आरती शाह को जो उन्होंने पार किया था उनतीस सितंबर उन्नीस सौ उनसठ को, वे एशिया से ऐसा करने वाली प्रथम महिला तैराक बन गई। और आरती शाह को 1960 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया। एग्जाम में सवाल की दृष्टि से वह मतलब कौन है जिनको पहली भारतीय महिला खिलाड़ी कौन है जिन्हें पद्मश्री मिला है, तो वो आरती शाह ही है। अगला सवाल देखिएगा, डोनाल्ड ट्रंप ने चीन की किस टेलीकॉम कंपनी पर बैन लगा दिया था? तो हुआवे करेक्ट हो जाएगा इसका, चाइना पर बैन है हुआवे पर। नेक्स्ट वन देखिए, असहयोग आंदोलन एंड खिलाफत आंदोलन का क्या रिजल्ट रहा था? तो ये भी स्टेटमेंट से सवाल पूछा गया था, एग्जैक्ट स्टेटमेंट नहीं मिले हैं। दो या दो से अधिक पदार्थों के समांगी मिश्रण को क्या कहा जाता है? तो ये विविलियन बोला जाता है। सॉल्यूशन की आपको परिभाषा पूछी गई थी। सबसे बड़ा लिखित संविधान किस देश का? अपने भारत का ही है, सबसे बड़ा लिखित संविधान है। और इसमें कितने इंग्लिश वर्ड हैं? तो इंग्लिश वर्ड की बात करें तो एक लाख सत्रह हज़ार तीन सौ उनहत्तर है। बात करूं शब्दों के आधार पर कौन सा संविधान सबसे छोटा लिखित संविधान है? तो मोनाको का संविधान।
भारत में निम्न में से किस सिटी में मेट्रो निर्माण अधीन है, वहाँ पर कार्य चल रहा है। 2019 में ये स्टार्ट हुआ है और ये I think 2021 या 22 में कंटिन्यू होने वाली मेट्रो वहाँ पर, तो ये पुणे पर है। कहाँ कौन सी मेट्रो है जहाँ पर कार्य निर्माणाधीन है, अभी मेट्रो नहीं चलती, पुणे हो जाएगा। बाकी जयपुर, कोची, लखनऊ में मेट्रो चलती है। डब्ल्यू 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 यानी जो वर्ल्ड वाइड वेब है, इनके अंतर्गत प्रथम डोमेन नाम क्या था जो कि उस समय टिम बर्नर्स ली के द्वारा रजिस्टर किया गया था? तो ये info dot sun dot C H इस प्रकार ये पहला डोमेन नाम था और ये उन्नीस सौ इक्यानवे में किन्होंने पब्लिश किया था? ब्रिटिश टिम बर्नर्स ली ने। और टिम बर्नर्स ली आपको पता है कौन है? डब्ल्यू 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 के आविष्कारक हैं उन्नीस सौ नवासी में। और फर्स्ट डोमेन नाम जो रजिस्टर हुआ है, प्रथम डोमेन नाम जो रजिस्टर हुआ है वो था दोस्तों Symbolics dot com. Bill Gates जो माइक्रोसॉफ्ट हैं, window operating system, Microsoft window operating system है, उसका नाम क्या रखना चाहते थे बिल गेट्स? तो इंटरफेस मैनेजर उनका नाम रखना चाहते थे माइक्रोसॉफ्ट विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम का। माइक्रोसॉफ्ट के फाउंडर कौन है? बिल गेट्स और पॉल एलन है। इन्होंने 1975 में इसकी स्थापना की थी। एक आपके पादप जगत वर्गीकरण में कौन सा भाग नहीं है, इस टाइप से पूछा गया था, तो ऑप्शन पर आधारित है। बाकी पादप जगत की बात करें तो इसमें एक तो अपुष्पोद्भिद होता है वर्ग और दूसरा होता है पुष्पोद्भिद। यदि पूछा गया है कि अपुष्पोद्भिद वर्ग हैं जो क्रिप्टोगैम्स क्लास हैं उनमें कौन सा भाग नहीं है, तो यदि ये ऑप्शन आपके एंजियोस्पर्म और जिम्नोस्पर्म थे तो आपको करेक्ट करना था। और बाकी यहाँ पर और और पादप जगत की बात करूँ तो ये हो जाएगा आपकी क्रिप्टोगैम में तीन भाग है, थेलोफाइट, ब्रायोफाइट, टेरिडोफाइट। और फिर आपकी फेनरोगैम में जो पुष्पोद्भिद है उसमें दो भाग हैं, आवर्त बीजी और नग्न बीजी, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म है। और ये इस टाइप से आपके वर्गीकरण हो जाता है। स्टॉक मार्केट है जो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज है, उनको कौन नियंत्रित करता है, कौन सी संस्था उनको कंट्रोल करती है? तो स्टॉक मार्केट में एनएसई और बीएसई को जो कंट्रोल करने वाली संस्था है वो सेबी हो जाएगी, securities and exchange board of India हो जाएगी। इसकी स्थापना वैसे उन्नीस सौ अट्ठासी में हुई थी, लेकिन जो वैधानिक मान्यता मिली है वो उन्नीस सौ बानवे में मिली है। अब देखिए यहाँ पर एनएसई की बात हो गई है तो निफ्टी जो इंडेक्स है वो कौन से स्टॉक एक्सचेंज का है? तो एनएसई का है, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का। निफ्टी कितने कंपनियों का इंडेक्स है? तो पचास, टॉप पचास कंपनी है। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का इंडेक्स कौन सा है? तो वो सेंसेक्स हो जाएगा, टॉप तीस कंपनियों का है ये। अगला सवाल देखिए, किसने अंग्रेज़ों से भारतीयों के खिलाफ केस लड़ने से मना कर दिया था? तो ये एग्जैक्ट सवाल नहीं मिला है, किस टाइप से पूछा गया था। तो अंग्रेज़ों ने मतलब भारतीयों ने अंग्रेज़ों के खिलाफ, जो भारतीयों के खिलाफ केस लड़ने से किसने, कौन से वकील ने मना कर दिया था, इस टाइप से एग्जैक्ट सवाल नहीं मिला, आप बता देना जिन भी कैंडिडेट का सेकंड शिफ्ट में एग्जाम था। अब दोस्तों देख लेते हैं 10 जनवरी आज के एनटीपीसी के प्रथम पाली में पूछे गए सभी 40 जीके के सवाल। इन सभी कैंडिडेट का बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने प्रथम शिफ्ट के रियल और ऑथेंटिक सवाल है वो सेंड किए थे। तो देखिएगा यहाँ पर प्रथम शिफ्ट का पहला सवाल, इको फ्रेंडली रॉकेट अंगारा किस देश ने लॉन्च किया है? तो रशिया ने लॉन्च किया है अंगारा, तो रशिया करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, बोकारो स्टील प्लांट किसकी सहायता से स्थापित हुआ है? तो बोकारो स्टील प्लांट है ये स्थापित हुआ है दोस्तों जो सोवियत संघ है, रशिया की सहायता से स्थापित हुआ है और तीसरी पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत ये स्थापित हुआ था। और 1966 में प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी ने बोकारो स्टील प्लांट की आधारशिला रखी थी। उन्नीस सौ इकहत्तर में यहाँ पर कार्य शुरू हो गया था। अन्य जो भी इस्पात कारखाने हैं, स्टील प्लांट है, जैसे कि भिलाई इस्पात कारखाने की बात करूं तो ये छत्तीसगढ़ में है और भारत का पहला इस्पात उत्पादक संयंत्र है, जहां पर मुख्यतः रेलों का उत्पादन होता है। और ये भी यूएसएसआर यानी रशिया के सहयोग से स्थापित हुआ है भिलाई इस्पात कारखाना। और आज आपके जो बोकारो को पूछा है, दोनों ही रशिया की सहायता से हुआ है। इससे पहले एग्जाम में आया हुआ सवाल है, सवाल ये था कि राउरकेला स्टील प्लांट किसकी सहायता से स्थापित हुआ है, तो ये जर्मनी के सहयोग से हुआ था। कौन सी पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत? सेकेंड पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत राउरकेला हुआ है। और आज आपके जो पूछा था बोकारो स्टील प्लांट है, ये कौन सी पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत? तो तीसरी पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत स्थापित हुआ है। और चौथी पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत जो स्थापित हुए, एक तो उसमें सलेम स्टील प्लांट तमिलनाडु में, विजयनगर स्टील प्लांट कर्नाटक और विशाखापट्टनम स्टील प्लांट ये स्थापित हुए हैं चौथी पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत। अन्य जो इस्पात संयंत्र वो कहाँ पर आपको पता होना चाहिए। बोकारो का कारखाना जो इस्पात संयंत्र है वो झारखंड में है, राउरकेला है ये उड़ीसा में है, दुर्गापुर इस्पात संयंत्र है ये पश्चिम बंगाल में स्थित है। और बाकी बहुत बार एग्जाम पूछा जाता है इसको इस्पात कारखाना, इसमें इसको की फुल फॉर्म पूछ ली जाती है, तो Indian iron and steel company है ये पश्चिम बंगाल में। सवाल नंबर तीन है प्रथम शिफ्ट का, पूना पैक्ट किनके मध्य हुआ है? महात्मा गांधी जी और भीमराव अंबेडकर के मध्य हुआ था 24 सितंबर 1932 को। ये पुणे की यरोदा सेंट्रल जेल में हुआ था। और इसके अंतर्गत क्या निर्णय लिया गया? इसमें एक तो दलित वर्ग के लिए जो पृथक निर्वाचक मंडल है उसको वापस ले लिया गया, त्याग दिया गया, समाप्त कर दिया गया। और दलित वर्ग के लिए आरक्षित सीटों की संख्या है वो एक तो विधानमंडल में इकहत्तर से बढ़ाकर एक सौ सैंतालीस कर दी और केंद्रीय विधायकों में अट्ठारह परसेंटेज कर दी गई थी। अर्थ समिट जो पृथ्वी सम्मेलन हुआ है उसको किस नाम से जाना जाता है? अर्थ समिट को अन्य नाम रियो समिट है, क्योंकि ये कहाँ पर हुआ था? रियो डी जेनेरियो सिटी है ब्राजील की, वहाँ पर हुआ था। तीन से चौदह जून उन्नीस सौ बानवे को हुआ था। इसके अंतर्गत एजेंडा इक्कीस की घोषणा की गई थी और एक सौ बहत्तर देशों ने यहाँ पर भाग लिया था। इसके बाद एक और अर्थ समिट हुआ है दो हज़ार दो में, जो कि अफ्रीका की सिटी जोहान्सबर्ग में हुआ था। कामाख्या मंदिर कहाँ पर? तो ये कामाख्या है असम में, गुवाहाटी के पास में ही है, असम में नीलाचल पहाड़ी पर स्थित है। नेक्स्ट देखिए, इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी की स्थापना कब हुई है? तो आई ए ई ए की स्थापना हुई है उनतीस जुलाई उन्नीस सौ सत्तावन को, हेडक्वार्टर वियना ऑस्ट्रेलिया में है। शिमला समझौता इंदिरा गांधी और किन के मध्य हुआ है? शिमला समझौते की बात करें तो ये इंदिरा गांधी और पाकिस्तान की तरफ से थे। जुल्फिकार अली भुट्टो के मध्य कब हुआ था? दो जुलाई उन्नीस सौ बहत्तर को हुआ था, जो कि उन्नीस सौ इकहत्तर के भारत पाक युद्ध के बाद भारत के शिमला में एक संधि पर हस्ताक्षर हुए, इसे ही शिमला समझौता कहा जाता है। तो एक तो ये इंदिरा गांधी और दूसरी तरफ थे अली भुट्टो, जुल्फिकार अली भुट्टो के मध्य। दो हज़ार उन्नीस में कौन सा चक्रवात है वो थाईलैंड की खाड़ी से आया था? तो ये हो जाएगा आपके पाबुक चक्रवात है। भारत का कौन सा क्षेत्र इससे प्रभावित हुआ है? अंडमान क्षेत्र।
Name of reactor in Kalpakkam nuclear power plant, मतलब जो कलपक्कम परमाणु ऊर्जा संयंत्र है उसमें रिएक्टर का नाम पूछा है तो ये हो जाएगा कामिनी। कामिनी का मतलब ही है कलपक्कम मिनी रिएक्टर, और जो कि कहाँ पर है, स्पेशली ये रिसर्च रिएक्टर है Indira Gandhi centre for atomic research Kalpakkam Tamil Nadu में है। इसका जो निर्माण या फिर डिजाइन किया गया है ये भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र, साथ ही साथ संयुक्त रूप से Indira Gandhi centre for atomic research है, इन्होंने मिलकर संयुक्त रूप से इसका डिजाइन किया है। एग्जाम में पूछा जाता है कि भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र का कौन सा रिएक्टर है, अप्सरा है जो कि प्रथम रिएक्टर है, 1956 में ये स्थापित हुआ था। नेक्स्ट वन देखिए तानसेन किस म्यूजिक से रिलेटेड है, ध्रुपद से हो जाएगा। तानसेन का जो बचपन में मूल नाम रामतनु था, इनका मकबरा और तानसेन समारोह ये ग्वालियर में। नेक्स्ट वन देखिए आपकी 1944 में गांधी और जिन्ना की वार्ता जो असफल रह गई थी और बाद में कौन सी कमेटी ने यहाँ पर कोशिश की थी, तो सप्रू कमेटी थी और गांधी जी ने यहाँ पर सी आर फॉर्मूला है वो जिन्ना के सामने रखा था और उन्होंने उसको खारिज कर दिया, मतलब सी आर फॉर्मूले से वो एक्सेप्ट नहीं थी। और बात करूं गांधी जी ने जो जिन्ना है, एक्चुअल में हुआ क्या कि 9 से 27 सितंबर 1944 तक गांधी जी ने जिन्ना से उनके निवास पर राजगोपालचार्य योजना है जो सी आर फॉर्मूला है उसके आधार पर समझौते हेतु वार्ता की कोशिश की, किंतु ये वार्ता असफल रह गई थी। और बाद में गांधी जिन्ना वार्ता के असफल होने के बाद इस विवाद को सुलझाने के लिए अखिल भारतीय निर्दलीय सम्मेलन के तत्वाधान में सर तेज बहादुर सप्रू की अध्यक्षता में सप्रू समिति है वो गठित हुई थी। नेक्स्ट देखिए क्रोएशिया का कौन सा हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है जो 2019 में दिया गया है, कौन से भारतीयों को दिया गया है क्रोएशिया का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार, तो रामनाथ कोविंद जी को मिला है और क्रोएशिया का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है टोमिस्लाव। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर national committee for space and research centre established in which year है, रिपीटेड सवाल है और जो ये हो जाएगी उन्नीस सौ बासठ, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो इंकोस्पार है Indian national committee for space research है, इसरो से पहले ये थी जो उन्नीस सौ बासठ में स्थापित हुई थी और इसके बाद उन्नीस सौ उनहत्तर में इसरो की स्थापना हुई है। नेक्स्ट देखिए आपकी इकोलॉजी इज परमानेंट इकोनॉमी, ये किसकी पुस्तक है, इनके ऑथर हैं जॉर्ज अल्फ्रेड जेम्स। सवाल नंबर पंद्रह है चंद्रकांता पुस्तक के ऑथर कौन है, तो देवकी नंदन खत्री करेक्ट हो जाएगा। नौ भाषाओं की कॉमन लिपि क्या है, तो कॉमन स्क्रिप्ट जो नौ भारतीय लैंग्वेज हैं उनकी भारतीय लिपि हो जाएगी। ये भारतीय नौ भाषाओं का समावेश है। नौ कौन सी लिपि, हिंदी और मराठी की जो देवनागरी स्क्रिप्ट है एक, उसके बाद बंगाली, पंजाबी और गुरुमुखी हो जाएगी, फिर गुजराती है और उड़िया, तेलुगु, कन्नड़, तमिल और आपकी नौवीं हो जाएगी मलयालम। और इसकी जो ये भारतीय स्क्रिप्ट है इसको किसने बनाया है, तो ये भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी मद्रास के शोधकर्ताओं ने जो श्रीनिवास चक्रवर्ती के नेतृत्व में भारतीय लिपि ये बनाई गई थी और इसमें यहाँ पर 2019 में इन्होंने ओ सी आर भी इसमें ऐड किया है।
नीति आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन है? नरेंद्र मोदी, जो वर्तमान में भी हैं। और नीति आयोग के प्रथम उपाध्यक्ष की बात करें तो अरविंद पनगड़िया हो जाएगी। इसकी स्थापना नीति आयोग 1 जनवरी 2015 को हुई थी। इससे पहले जो योजना आयोग था वो 13 अगस्त 2014 को खत्म हो गया था। और प्रथम डिप्टी चेयरमैन कौन है योजना आयोग के? तो वो है गुलजारी लाल नंदा। अंतिम डिप्टी चेयरमैन मोंटेक सिंह अहलूवालिया है। योजना आयोग की स्थापना हुई थी 15 मार्च 1950 को। नीति आयोग की बहुत बार फुल फॉर्म पूछी जाती है। नीति है national institution for transforming India. वर्तमान में नरेंद्र मोदी अध्यक्ष हैं और उपाध्यक्ष राजीव कुमार हैं, सीईओ हैं अमिताभ कांत। अगला सवाल देखिए, क्लब ऑफ रोम द्वारा प्रस्तुत report the limits to growth कब प्रकाशित हुई थी? 1972 में ये प्रकाशित हुई थी। द्वितीय पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित है? तो ये पंचवर्षीय योजना सेकंड जो पंचवर्षीय योजना है पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित है। प्रथम पंचवर्षीय योजना है हेरोड डोमर मॉडल पर आधारित है। तीसरी पंचवर्षीय योजना है, इसका अन्य नाम गाडगिल योजना है। और मैं बात करूँ तीसरी के बाद में यहाँ पर गैप आ गया था, जिससे तीसरी और चौथी पंचवर्षीय योजना के बीच में जो अवकाश है, गैप कब तक रहा है, समय अवधि क्या उसकी उन्नीस सौ छियासठ से उनहत्तर है। और इसका कारण था भारत पाक युद्ध। और उसके बाद यहाँ पर बहुत बार पूछा जाता है कि गरीबी हटाओ नारा किसने दिया है, तो इंदिरा गांधी ने दिया है पांचवी पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत। और पांचवी पंचवर्षीय योजना है ये ड्राफ्ट की है डीपी धर के द्वारा। छठी पंचवर्षीय योजना की बात करूँ इंपॉर्टेंट की, तो आर्थिक उदारीकरण की इसमें शुरुआत हुई थी, फैमिली प्लानिंग की शुरुआत हुई थी, नाबार्ड बैंक की भी इसमें स्थापना हुई थी। अगला सवाल देखिए, किस योजना के तहत विमान यात्राओं को आम आदमियों के लिए सुलभ बनाया गया है? तो ये उड़ान योजना है, मतलब उड़े देश का आम नागरिक है, बहुत कम, लगभग अधिकतम पच्चीस सौ रुपये हैं, यहाँ पर आप विमान से यात्रा कर सकते हो। जो 27 अप्रैल 2017 को शिमला में इसका शुभारंभ हुआ था उड़ान योजना का, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। अगला सवाल देखिएगा यहाँ पर, जिस प्रकार श्वेत क्रांति दुग्ध उत्पादन से संबंधित है, उसी प्रकार पीली क्रांति किससे संबंधित है? ये रीजनिंग से सवाल पूछा गया है। तो पीली क्रांति हो जाएगी खाद्य तेल और तिलहन फसलों हैं उनकी उत्पादकता को बढ़ाने के लिए। अन्य जो भी इंपॉर्टेंट है क्रांति, कृषि क्रांति, जैसे हरित क्रांति की बात करूँ तो खाद्य उत्पादन से है, श्वेत आज आपके पूछा गया है तो ये दुग्ध उत्पादन से संबंधित है। धूसर क्रांति है ये आपकी हो जाएगा उर्वरक उत्पादन से। नीली क्रांति मत्स्य उत्पादन है। गुलाबी आपकी प्याज और झींगा मछली, काली पेट्रोलियम वाली है या फिर कोयला उत्पादन से आप रिलेट कर सकते हो। रजत क्रांति बहुत बार एग्जाम आता है सवाल, तो अंडा उत्पादन और मुर्गियों की उत्पादकता बढ़ाने के लिए। सुनहरी हो जाएगी बागवानी उत्पादकता में वृद्धि करने के लिए। सवाल नंबर 22 है प्रथम पारी का कि किस फसल के द्वारा नाइट्रोजन स्थिरीकरण से मिट्टी की उर्वरकता बढ़ जाती है? तो ये है लेग्यूम क्रॉप है, इसके कारण नाइट्रोजन स्थिरीकरण से मिट्टी की उर्वरकता है वो प्राकृतिक रूप से नाइट्रोजन जो स्थिरीकरण किया जाता है वैसे जो भी फसलें रहती हैं, पेड़ पौधे हैं, वो डायरेक्ट वातावरण से नाइट्रोजन ग्रहण नहीं कर सकते हैं और वो यौगिक के रूप में ग्रहण करते हैं, इसलिए नाइट्रोजन का स्थिरीकरण आवश्यक हो जाता है। और जो फली वाले पौधे हो जाते हैं उसमें सहजीवी जीवाणु हैं, ये नाइट्रोजन को कन्वर्ट कर देते हैं नाइट्रेट में और फिर पौधे की जड़ों से ये प्रोटीन का संश्लेषण हो जाता है। अगला सवाल देखिए, वर्ली चित्रकला है वो किस राज्य में है? तो चित्रकला का एक तो आपकी मधुबनी वाला पूछा गया है सेकंड सेट में, आज वर्ली का पूछा गया है, इससे पहले पट चित्र का पूछा गया है। तो चित्रकला जो भी आप देख लेना, वारली चित्रकला है वो महाराष्ट्र की है। कौन से राज्य की है? महाराष्ट्र की वारली जनजाति के द्वारा। न्यूयॉर्क के मेडिसन स्क्वायर गार्डन में कुश्ती लड़ने वाले पहले भारतीय पहलवान कौन है? ये एसएससी में आ चुका है, सवाल मैं करा चुका हूँ। तो न्यूयॉर्क के मेडिसन स्क्वायर गार्डन में जो कुश्ती लड़ने वाले भारतीय हैं बजरंग पूनिया हैं और इसका मुकाबले का नाम था grapple at the garden beat the street. Tin और लेड की एलोय आपको पूछा है, शॉर्टर हो जाएगी। अन्य इंपॉर्टेंट एलोय देख लेना, ये pdf मैंने टेलीग्राम पर शेयर कर रखी है। कांसा की है, तांबा नब्बे परसेंटेज, टिन टेन परसेंटेज है, ये परसेंटेज भी आप देख के लेना। पीतल का है तांबा सत्तर और फिर जस्ता है तीस परसेंटेज है। सॉल्डर आपको पूछा है तो इसमें आपके लेड ये सीसा हो जाएगा अड़सठ है, टिन है बत्तीस परसेंटेज। नेक्स्ट वन देखिए आपकी जो पाइरुवेट है वो किस में विखंडित हो जाता है? अवायवीय शोषण में। और जो मांसपेशियों में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है उस केस में ये लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है। अगला सवाल देखिए यहाँ पर the largest artery है, वो सबसे बड़ी धमनी है वो कौन सी है? महाधमनी हो जाएगी, धमनियों में शुद्ध रक्त बहता है। और अगला सवाल, सरकार के द्वारा किसी माल या सेवा की कीमत पर एक न्यूनतम कीमत स्थापित करना क्या कहलाता है? तो प्राइस फ्लोर हो जाएगा। और यदि बात करें अधिकतम कीमत का स्थापना करना, वो प्राइस सीलिंग हो जाएगी। किसी भी माल या फिर सेवा है, वस्तु है, उन पर अधिकतम कीमत फिक्स कर दें कि उससे ज़्यादा कीमत नहीं वसूल सकते, तो वो प्राइस सीलिंग कहलाती है। अगला सवाल देखिए, कुल प्राप्तियों पर कुल व्यय की अधिकता है, इसमें बोरोइंग को छोड़ दिया जाता है, एक्सक्लूड कर दिया जाए तो क्या कहा जाता है? तो ये फिस्कल डेफिसिट कहलाता है, राजकोषीय खासा, जहाँ पर जो व्यय है वो अधिक हो जाता है प्राप्तियों से और उधार को यहाँ पर छोड़ा गया है इस परिभाषा में। जीभ में स्वाद रिसेप्टर को क्या कहा जाता है? तो स्वाद कणिकाएं हैं वो स्वाद कलिकाएं कहलाती हैं, स्वाद जिससे आता है, और इसे इंग्लिश में टेस्ट बड बोला जाता है और ये गैस्ट्रेटरी सेल भी कहा जाता है इसे। स्थायी बंदोबस्त कृषि व्यवस्था कब शुरू की गई थी? तो सत्रह सौ तिरानवे में स्थायी बंदोबस्त परमानेंट सेटलमेंट कृषि व्यवस्था है, ये लॉर्ड लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा सत्रह सौ तिरानवे में की गई है। रेतवाड़ी कृषि व्यवस्था है अठारह सौ बीस में थॉमस मुनरो ने की थी। फिर मैं बात करूं इजारेदारी प्रथा की, ये सत्रह सौ बाईस में वॉरेन हेस्टिंग्स, सॉरी सत्रह सौ बहत्तर यहाँ पर वॉरेन हेस्टिंग्स ने। अगला सवाल देखिए, अर्ध शुष्क या कम वर्षा में बोई जाने वाली कौन सी फसल है जो पशुओं के लिए चारा और हमारे लिए अनाज उत्पादित करती है? तो कम वर्षा में जो पशुओं के लिए भी और हमारे लिए भी, तो ये बाजरा हो जाएगी, मिलेट। नेक्स्ट वन देखिए, किडनी के अध्ययन को क्या कहा जाता है? रीजनिंग से साथ रिलेट किया गया था, हार्ट से संबंधित कार्डियोलॉजी है तो किडनी हो जाएगी नेफ्रोलॉजी।
और एक फिर इसमें से कौन सा भिन्न है, ये भी रीजनिंग से था, 2004 लीप वर्ष हो जाएगा। वायुमंडलीय दाब किससे मापा जाता है? तो बैरोमीटर से मापा जाता है। वृक्क की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई आपको पूछा है, नेफ्रॉन करेक्ट हो जाएगा इसका। फिर सवाल नंबर 36 है, सबसे कम भूजल है उसका दोहन किस राज्य में किया जाता है, ये ऑप्शन दिए गए थे। तो जिन भी कैंडिडेट को आंसर पता कमेंट कर देना। बाकी मैं बात करूँ सबसे ज़्यादा भूजल है वो कहाँ पर है, हरियाणा में। इसमें पूछा था सबसे कम है वो दोहन कहाँ पर किया जाता है उपयोग, सबसे कम वैसे हिमाचल प्रदेश में किया जाता है, इन ऑप्शन के अकॉर्डिंग किया था। एक वेटलैंड एग्रीकल्चर की डेफिनेशन आपको पूछी थी, तो वेटलैंड एग्रीकल्चर मतलब जितने भी वेटलैंड हैं, आर्द्र भूमि है, जो नहर हो गई, खाड़ी है, तालाब वगैरह है, इनके पास में डैम के पास वाली भूमि है, वहाँ पर जो कृषि की जाती है वो वेटलैंड एग्रीकल्चर कहलाती है। कौन सा असंगत है? तो पीतल अलग हो जाएगा जो मिश्र धातु है, बाकी सब धातुएं हैं। अगला सवाल एक पूछा गया था जिसमें कुछ दिए गए जैसे कि फूड हो गया, खाद्य पदार्थ फूड है, क्लॉथ है, ये कौन सी कैटेगरी के अंतर्गत आते हैं? तो ये कंज्यूमर गुड्स इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कंप्यूटर में डाटा ट्रांसफर किसके द्वारा किया जाता है? तो यूएसबी, इसकी फुल फॉर्म है यूनिवर्सल सीरियल बस। किस भारतीय ने संथाल विद्रोह में अंग्रेजों की मदद की थी? जिन भी कैंडिडेट को आंसर पता है कमेंट कर देना। तबला, ढोलक, सितार, मृदंगम में असंगत चुनिए, तो रीजनिंग का है, तत्ववाद्य हो जाएगा, सितार यहाँ पर अलग है। तत्ववाद्य जो तार वाले हैं जैसे कि वीणा है, इकतारा है। और अंतिम सवाल देखिएगा, और ये भी एक कंप्यूटर का सवाल था जिसमें था कि लीनियर डाटा स्ट्रक्चर है, जो कलेक्शन रहता है डाटा आइटम का, वो कंटीजियस मेमोरी लोकेशन वाला इस टाइप से, तो एरे उसका करेक्ट आंसर हो जाता है। तो दोस्तों आज के प्रथम प्लस द्वितीय पारी में पूछे गए लगभग सारे सवाल कवर हो चुके हैं। जिन भी कैंडिडेट का आज एग्जाम था और ये जो मैंने रियल सवाल बताए हैं इनके अकॉर्डिंग आपके कितने करेक्ट हो पा रहे हैं, कितने अटेम्प्ट किए हैं वो भी बता देना। जिनका भी एग्जाम नहीं हुआ है, कौन से फेज में होने वाला है, किस डेट को, वो भी कमेंट कर देना। तो इसकी pdf फाइल के लिए आप टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना। धन्यवाद।